वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे loganpaul के फ्यूचर प्लान्स को लेकर, क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा, एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले हैं SmackDown के काफ़ी बड़े स्पॉयलर्स के बारे में, जो कि हमें अगले हफ्ते SmackDown देखने को मिलेगा। इसको लेकर सारा स्पॉइलर लीक होते हुए दिखाई दे चुका है, तो इस बारे में बात करेंगे एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले यहाँ पर सोलो सिकोआ एंड GUNTHER के बारे में, एंड और भी अच्छी खासी अपडेट है, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके, सो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं first of all women's tag team titles को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि वुमेन्स टैग टीम टाइटल को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर यह देखने को मिली है कि जो वुमेन्स टैग टीम टाइटल है वो वेकेट कर ली गई है। That means कि यहाँ पर वो अब टाइटल हमें यहाँ पर किसी के हाथों में नहीं देखने को मिली है, क्योंकि यहाँ पर जो लिव मॉर्गन थी उनको इंजरी हुई है, यानी कि लिव मॉर्गन की इंजरी की वजह से यहाँ पर जो वुमेन्स टैग टीम टाइटल थी इसको यहाँ पर रिलिंक्विश करवा दिया गया है इनको लेकर, मतलब लिव मॉर्गन की तरफ से। अब ये टाइटल रिलिंक्विश हो चुकी है, तो इसको लेकर मैच भी हमें देखने को मिलेगा नेक्स्ट वीक, जो कि नेक्स्ट वीक के next week Monday night Raw के अंदर, जहां पे फैटल फोर वे मैच देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हमें यहाँ पर रेक्वल रॉड्रिग्यूज और उनके साथ में एक और सुपरस्टार देखने को मिलेंगी, रोंडा राउजी एंड सैना बेजलर देखने को मिलेंगी, इयो स्काई एंड बेली देखने को मिलेंगी, और इसके बाद हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगी चेल्सी ग्रीन। तो देखते हैं भाई इनमें यहाँ पे हमारे कौन कौन से सुपरस्टार जो कि मतलब जो कि यहाँ पर जीतते हुए दिखाई देती है, क्योंकि Chelsea Green, Sonya Deville, Iyo Sky, Bayley, Ronda and Shayna and Raquel. तो देखते हैं इनमें से यहाँ पर बहुत अच्छी खासी सुपरस्टार्स है, तो कोई भी यहाँ पर जीतते हुए दिखाई दे सकता है वुमेन्स टैग टीम टाइटल, जो कि करंटली वेकेट है। तो इसको लेकर आप लोग क्या कहना चाहोगे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। एंड I hope कि भाई कोई अच्छे खासे सुपरस्टार के पास जाए, और ऐसा क्यों लगता है पता नहीं कि वुमेन्स टैग टीम टाइटल एक कर्ज की तरह दिखाई देता है, जिसके पास जाता है कोई ना कोई पनौती लगी जाती है। तो क्या कहना चाहोगे इस थिंग के ऊपर कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की बात कर ले तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है loganpaul को लेकर। तो loganpaul मतलब इनको लेकर, इनके शेड्यूल को लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिली है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Logan Paul currently nightofchampions के लिए भी एडवर्टाइज तो नहीं है, लेकिन उनको शेड्यूल कर दिया गया है, यानी कि loganpaul हमें हो सकता है देखने को मिले nightofchampions के अंदर and also Money in the Bank के अंदर तो वो एडवर्टाइज है ही, एंड ऑल्सो समर स्लैम में भी देखने को मिलेंगे। यानी कि Logan Paul nightofchampions, Money in the Bank, Summer Slam, इन तीनों पेपर व्यू के लिए WWE के लिए अवेलेबल है। तो ये कुछ यहाँ पर loganpaul को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है। तो इसको लेकर भी आप लोग क्या कहना चाहोगे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। एंड होप करते हैं कि भाई loganpaul का इन तीनों पेपर व्यू के अंदर कोई ना कोई मैच तो देखने को मिले ही, जो कि ऑब्वियसली काफ़ी बढ़िया रहेगा अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है। तो इसको लेकर आप लोग क्या कहना चाहोगे कॉमेंट में बता देना। अगले अपडेट की बात कर ले तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है लिव मॉर्गन के इंजरी को लेकर। तो लिव मॉर्गन की जो इंजरी देखने को मिली है वो कितनी बड़ी है, क्या वो लंबा ब्रेक लेते हुए दिखाई देंगी? तो करंटली अपडेट यही है कि लिव मॉर्गन की जो इंजरी है वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, इस वजह से हमें यहाँ पर टाइटल जो कि उनको रिलिंक्विश करना पड़ते हुए दिखाई दिया। तो आने वाले समय में तो हमें लिव मॉर्गन बहुत ही जल्द रिटर्न नहीं करते हुए दिखाई देंगी, इनको हो सकता है कि दो से तीन महीने के ऊपर का टाइम लगे। तो ऐसा कुछ यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रहा है लिव मॉर्गन को लेकर। अगर इसको लेकर अगर कोई और भी अपडेट आता है तो मैं जरूर आप लोग के साथ में शेयर कर दूंगा। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि Gunther And सोलो सिकोआ को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि WWE यहाँ पर श्योर है जो Gunther है एंड सोलो सिकोआ है, ये दोनों WWE के फ्यूचर हैं। एंड ऑल्सो WWE यहाँ पर मान के चल रही है सोलो सिकोआ एंड Gunther को कि ये मतलब है जो हील साइड हमें देखने को मिलता है, जो विलन साइड देखने को मिलता है, वो WWE के लिए काफ़ी ज़्यादा सेफ साइड है अभी करंटली, क्योंकि यहाँ पर फ्यूचर सुपरस्टार WWE के पास हैं अभी एक सोलो सिकोआ और एक Gunther, जो कि दोनों विलन के रूप में और यहाँ पर 10 सालों तक अगले कंपनी को काम देते हुए दिखाई देंगे एज अ विलन के रूप में, एज अ हील सुपरस्टार। तो ये कुछ यहाँ पर इनको लेकर अपडेट देखने को मिल रही है, यानी कि इन दोनों सुपरस्टार को काफ़ी बड़ा फ्यूचर मान के चल रही है WWE. तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट है, तो इसको लेकर भी आप लोग क्या कहना चाहोगे कॉमेंट में जरूर बता देना। अब बात कर लेते हैं सबसे बड़े स्पॉइलर के बारे में। अगर स्पॉइलर पसंद नहीं है तो भाई यहाँ से कट कर दो, वीडियो मत देखो। ओके सो let's start करते हैं फिर स्पॉइलर को। तो SmackDown के स्पॉइलर को लेकर अपडेट यह है कि SmackDown की जो हमें नेक्स्ट वीक की शुरुआत देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी ऑस्टिन थियरी से, जहां पर ऑस्टिन थियरी और सेमस का मैच देखने को मिलेगा। और यहां पर प्रीटी डेडली के इंटरफेरेंस की वजह से ऑस्टिन थियरी यहां पर सेमस को हराते हुए दिखाई देंगे, ऐसा कुछ हमें यहां पर देखने को मिलेगा। एंड इसके बाद हमें रेक्वल एंड शॉटजी ब्लैकहार्ट का मैच देखने को मिलेगा बेली एंड इयो स्काई से, जहां पर मतलब बेली और इयो स्काई के मिसकम्युनिकेशन की वजह से रेक्वल एंड शॉटजी इस मैच को जीतते हुए दिखाई देंगी। Then इसके बाद हमें देखने को मिलेगा कैमरन ग्राइम्स का मैच असांटे असांटे के साथ में, जो कि हमें हिट रो के मेंबर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर इस मैच के अंदर कैमरन ग्राइम्स तो असांटे को हरा देंगे, लेकिन इसके बाद बैरन कॉर्बिन का अटैक देखने को मिलेगा कैमरन ग्राइम्स के ऊपर। एंड then इसके बाद हमें बियांका ब्लेयर एंड आस्का का भी सेगमेंट देखने को मिलेगा, जहां पर बियांका का प्रोमो देखने को मिलेगा। एंड इसके बाद हमें आस्का देखने को मिलेंगी एंड आस्का ऊपर से अटैक कर देंगे बियांका के ऊपर, लेकिन यहां पर बियांका अपर हैंड उनको मिलने वाला है। तो ऐसा कुछ यहां पर देखने को मिलेगा इस सेगमेंट के दौरान। एंड ऑल्सो इसके बाद हमें एल ए नाइट का सेगमेंट देखने को मिलेगा, जहां पर एल ए नाइट का मैच होगा रिक बुक्स के साथ में। एल ए नाइट रिक बुक्स को हरा देंगे। Then इसके बाद एल ए नाइट जो कि स्ट्रीट प्रॉफिट्स को टॉन्ट मारते हुए दिखाई देंगे कि वो स्मोक करते हैं जो कि स्ट्रीट प्रॉफिट्स को। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। एंड then इसके बाद हमें एजे स्टाइल्स का मैच देखने को मिलेगा कैरन क्रॉस के साथ में, जहां पर एजे स्टाइल्स कैरन क्रॉस को हरा देंगे इस मैच के दौरान, जो कि मिया यिम और जो स्कारलेट है ये दोनों इंटरफेयर करने की कोशिश करेंगे, मतलब स्कारलेट को रोकते हुए दिखाई देंगे मिया यिम। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। एंड इसके बाद SmackDown का जो मेन इवेंट देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा केविन ओवेंस का शो। केओ शो में यहाँ पर Roman Reigns and Solo Sikoa देखने को मिलेंगे, जहां पर हमें ब्रॉल भी देखने को मिलेगा। पूरी की पूरी ब्लड लाइन आके अटैक कर देगी सैमी ज़ेन एंड केविन ओवेंस के ऊपर।
एंड then इसके बाद Roman Reigns अपनी टाइटल अपर करके रेज करके और जो टैग टीम टाइटल है उसको भी लेकर ऊपर करते हुए दिखाई देंगे। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर ओवरऑल सिनेरियो देखने को मिलेगा मेन इवेंट का। तो ये कुछ था SmackDown का स्पॉइलर जो कि अगले हफ्ते SmackDown में देखने को मिलेगा। आप लोग को पहले ही पता चल चुका है। वैसे तो क्या कहना चाहोगे ओवरऑल इन सारे अपडेट्स के ऊपर आप लोग कमेंट बता देना। वीडियो अगर पसंद आई है तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर फॉलो कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।